नमस्कार जनता के लिए जनता की अवाद जनता समचार में आपका स्वागत है आप देखते हैं दिन भर खबरे लेकिन हम दिखाते हैं सिर्फ सची खबरे आईए देखते हैं आज की प्रमुख खबरे सरकारी जमीन पर चल रही थी फ्लाई एज से इट बनाने की फैक्टरी जबलपुर में तिलवारत थाना अंदरगत सिबनी टोला में सरकारी जमीन पर फ्लाई एज से इट बनाने की फैक्टरी चल रही थी गुरुबार को SDM जबलपुर नमस्सिवाई अरजडिया के सासन अमले ने कारिवाई कर 20,000 तयार रखी इंत तथा करी 25 डंफर रेट जब्त किया SDM जबलपुर ने बताया कि चरगाबा रोड स्थीद ग्राम सिवनी टोला में भूपत पटैल द्वारा एक अन्यवेक्ती विनैवर्वा से अपनी एक एकर भूमी पर विक्र फैक्टरी लगाने का करार किया गया था लेकिन यह फैक्टरी उसकी खस्ता नंबर 157 की भूमी के बजाए समीप में इस थीद खस्ता नंबर 158 की सासकी भूमी पर लगा दी गई भूपत पटैल द्वारा पिछले करीब 10 वर्स से फैक्टरी संचालक से इस भूमी का किराया भी लिया जा रहा था उन्होंने बताया कि विक्र फैक्टरी पर की गई कारेवाई के दौरान जब्त समागरी को संचालक की सुपूर्दगी में दे दिया गया है इसके अलावा आबगमन वाली सड़क पर भूपत पटैल आशिफ पटैल आदी द्वारा अवैत कबजा कर रखी गई करीब 25 डंफर रेत को जब्त कर खनिज बिभाग के सुपूर्दगी में दे दिया गया है SDM जबलपुर के मुताविक मौके पर किये गए आकस्मीक ने डिक्षण में पाया गया कि बैंक द्वारा विने बर्मा को सासकी भूमी पर विक्र फैक्टरी लगाने के लिए दिर्भी उपलब्द करा दिया गया था स्रियर जर्या ने बताया कि इस मामले में विस्तरत जाच की जा रही है और जाच प्रति बेदन मिलने पर दोशियों के विरुद कारवाई की जाएगी ये थी आज की प्रमुख खबरे और प्रमुख खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन की बटन को दबाना न भूले आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज जनता समचार अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें